दे कमल छापे के बटन लगा भैया दबाई देवो मोदी ला पीएम बनाई देवो ना। जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे। भारत में फिर से मोदी, भारत में फिर से मोदी सरकार बनाएँगे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pyara Hindustan पर। लगातार हम चुनावी कवरेज कर रहे हैं और इसी बीच हम Chhattisgarh में मौजूद हैं। Chhattisgarh की हम सरगुजा लोकसभा सीट पर अभी मौजूद हैं और हमारे साथ काफ़ी यहाँ पर जो फिल्में बनाते हैं, Filmmaker हैं और गाने भी काफ़ी बनाते हैं, वो है गोपाल पांडेय जी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। राजनीति में एक खासा अपने को ये अपने रुचि रखते हैं और जानते हैं इनसे कि क्या यहाँ पर माहौल चल रहा चुनावी का। सर, क्या लग रहा है, चुनाव चल रहे हैं यहाँ पर, तीसरे चरण की वोटिंग होने वाली है सरगुजा में, क्या लग रहा है, किस तरीके का माहौल है?
देखिए, Chhattisgarh की जनता ने तय कर लिया है कि फिर से देश की जरूरत मोदी है और उनको प्रचंड मतों से विजयी बना के उनके सांसदों को यहाँ से जिता करके और मोदी सरकार बनाना है।
जी। हम्म। जी जी, ऐसा क्या है कि हर जगह मोदी ही लहर है, कांग्रेस का क्यों नहीं है यहाँ पर?
देखिए, मैं अगर Chhattisgarh के परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो पिछले टर्म में यहाँ पे कांग्रेस की सरकार थी Chhattisgarh में और जनता त्राही त्राही कर रही थी और चुनाव का इंतज़ार कर रही थी कि कब चुनाव आए और कांग्रेस की सरकार को हटाए वो।
जी। जी। जी।
और जब इस बार विधानसभा चुनाव हुआ तो उसमें जन, जनता ने प्रचंड मतों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई है।
जी। जी। जी।
उसमें कहीं ना कहीं मोदी जी का जो गारंटी है, इसको जनता ने माना कि मोदी की गारंटी यानी पत्थर की लकीर है, दुनिया इधर की उधर हो सकती है लेकिन मोदी जी की गारंटी है तो पूर्ण होगी।
जी। जी। जी।
और जब यहाँ पे माननीय विष्णु देव साय जी की सरकार बनी तो पिछले छः महीने में ही इनकी सरकार ने मोदी जी के सभी वायदों को पूरा करने का काम किया, चाहे वो महतारी वंदन योजना का की बात हो या फिर किसान साथियों के लिए इकतीस सौ रुपये क्विंटल धान खरीदी की बात हो या उनके बोनस की बात हो।
जी। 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 जी।
और जो Chhattisgarh की सड़-, सड़कें जर्जर हो गई थी, फिर से उन पे बहुत तेज़ी से कार्य होने शुरू हुए।
जी।
और इन सभी चीज़ों को देखते हुए जनता ने ये तय किया कि Chhattisgarh से मोदी जी को भरपूर समर्थन देना है।
हम्म। जी, पाँच साल सर यहाँ पर भूपेश बघेल की सरकार रही, उनके यहाँ पर बीजेपी आरोप लगाती है कि घोटाले किए उन्होंने, कोयला घोटाला, गोबर घोटाला, क्या लगता है आपको?
बिल्कुल ये सही बात है।
जी।
हम लोगों ने तो यहाँ पे, चूँकि मैं एक बार मैं Filmmaker हूँ और साहित्य में मेरी रुचि है, तो मैं यहाँ के गौठानों की स्थिति जा कर के देखा।
जी। जी।
वो गौठान खुद चीख चीख करके भूपेश जी के घोटाले के बारे में बता रहे थे।
जी।
कोई व्यवस्था नहीं वहाँ पे और गौ माताएं जो हैं बिल्कुल कुपोषित होकर के, और वहाँ गौ तो थी ही नहीं, वो तो, तो बहुत विचित्र स्थिति थी।
जी।
फिर शराब घोटाला यहाँ पे हुआ और सबसे बड़ी बात है कि चिट फंड जो घोटाला जो पूरे देश में लोग जान रहे हैं, इसमें भी भूपेश जी का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हम लोगों को देखने को मिला है।
जी। जी। जी।
और जांच का विषय है, जांच होगा तो निश्चित तौर पे इसमें न्याय होगा।
जी, यहाँ पे भूपेश बघेल जब सत्ता में आए थे उन्होंने कहा था कि हम शराबबंदी करेंगे, तो क्या लग रहा है आपको, यहाँ पे शराबबंदी हुई या नहीं?
देखिए, कांग्रेस साथियों के लिए जो हिंदू हैं ये बिल्कुल हिंदू इनके मोहरे जैसे हैं।
जी।
इन्होंने ये हिंदू हिंदुओं के भावनाओं से खेलने का काम किया था, क्योंकि हमारी आराध्य हैं गंगा जी में हम लोगों की बहुत आस्था है, है ना।
हम्म। जी।
हम गंगा को देवी मानते हैं और हम कभी उनकी झूठी कसम नहीं खा सकते।
जी।
लेकिन ये लोग चुनाव में गंगा जल लेके हाथ में और शराबबंदी का जो झूठा कसम खाए थे, इससे भी छत्तीसगढ़ की जनता कहीं ना कहीं बहुत रुष्ट थी।
जी।
आपको कसम नहीं खाना चाहिए था, आपको सिर्फ इतना बोल देना था कि शराबबंदी करेंगे, वायदा है, वायदों का क्या, कांग्रेसी तो वायदा पूरा करते नहीं है।
जी।
लेकिन इस बार इन्होंने ये बहुत बड़ा गलती किया कि इन्होंने गंगा जी का कसम खाया, जिससे छत्तीसगढ़ की जनता ने तय किया था कि हमारे आराध्य की झूठी कसम खाने वाले को हम उखाड़ फेंकेंगे, और उन्होंने उखाड़ फेंका।
जी। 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 अब अब ये कह रहे हैं कि हम एक एक लाख रुपए देंगे, राहुल गांधी कह रहे हैं हम एक झटके में गरीबी हटा देंगे।
गरीबी तो ये लोग उन्नीस सौ सैंतालीस से ही हटा रहे हैं और देश लगातार पिछड़ते चला गया, पिछड़ते चला गया और हमारी स्थिति बहुत बद से बदतर हो गई थी, है ना।
जी। जी।
तो अब मुझे तो ऐसा नहीं लगता है कि इनके तो वायदे आप देख ही रहे हैं कोई पूरे होते नहीं हैं। जो गंगा जल हाथ में लेकर के झूठी कसम खा सकते हैं, उन पे हम कैसे यकीन करें कि ये जो वायदे ये कर रहे हैं इसको ये पूरा करेंगे?
जी। जी।
और अगर ऐसा होगा तो देश की अर्थव्यवस्था कहाँ जाएगी?
जी।
तो निश्चित तौर पे ही जो कांग्रेस का जो अभी जो घोषणा पत्र जारी हुआ है, देश को तबाह और बर्बाद करने वाला, देश को विभिन्न छोटी-छोटी जातियों में बांट देने वाला ये घोषणा पत्र है।
जी।
कांग्रेस से देश को बचाना है और मोदी जी के सरकार को लाना है।
जी। पहली बार यहाँ से कोई आदिवासी समुदाय से कोई मुख्यमंत्री बना है, कितने खुश हैं आप लोग?
हम बहुत खुश हैं। हम लोग, हमारा ये मानना है कि यहाँ पे आदिवासी भाई भाई जो हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है और ये बहुत अच्छा भारतीय जनता पार्टी का फैसला था, स्वागत योग्य फैसला है।
हम्म। हम्म।
और मैं चाहूँगा कि आदिवासी भाई भी बहुत तेज़ी से सबके सामने आएँ, अपनी बातों को रखें और उसके लिए छत्तीस छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत अच्छा पहल किया है कि आदिवासी मुख्यमंत्री उन्होंने बनाया है। और निश्चित तौर पे माननीय विष्णुदेव साय जी बहुत अच्छे मुख्यमंत्री साबित होंगे आने वाले समय में।
जी, आप साहित्य के क्षेत्र में से आते हैं, कैसा काम कर रहे हैं विष्णुदेव साय यहाँ पर, आप थोड़ा बताएं।
आ, हम लोगों ने हम लोग अपनी बात वहाँ पे रखे हैं और मुझे पूरा यकीन है कि बहुत जल्दी आने वाले समय में यहाँ के कलाकारों और साहित्यकारों के लिए बहुत अच्छा कार्य किया जाएगा।
जी, आप अगर आप कुछ सुनाना चाहें तो सुना भी सकते हैं हमको।
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, भारत में फिर से मोदी, भारत में फिर से मोदी सरकार बनाएंगे।
जी, राहुल गांधी कह रहे हैं जो मोदी जी हैं वो हमारे जो दो चरण की वोटिंग हुई है उसमें हार के डर से कांप रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
<laughs> मुझे याद है कि राहुल गांधी, देखिए उनका नाम सुनते हंसी आता है। एक बार कहे थे कि मैं <laughs> लोकसभा में यदि मुझे बोलने का मौका मिला तो विपक्ष डर से कांपने लगेगा। जनता ने सबक सिखाया। आज कांग्रेस कहाँ है? आज लगभग लगभग पूरे देश में कांग्रेस उखड़ चुकी है और कांग्रेस में एक तरह से भगदड़ मचा हुआ है कि छोड़ो इस पार्टी को।
जी।
वहाँ के जो नेता ये भी समझ रहे हैं कि ये डूबती हुई डूबता हुआ जहाज है, जितना जल्दी इसमें से उतरेंगे उतना जल्दी बचेंगे।
जी।
पहले वो अपनी पार्टी को बचा लें और मेरी उनको शुभकामनाएं हैं, ईश्वर उन्हें इतना इतना ताकत दें कि वो अपनी पार्टी को बचा पाएं।
हम्म, कह रहे हैं मोदी जी जो हमारे घोषणा पत्र हैं उससे घबरा गए हैं।
नहीं, उससे हर हर देशवासी घबराया हुआ है। सही बोल रहे हैं वो। ये देश को तोड़ने वाला घोषणा पत्र है।
जी।
निश्चित तौर पे इसका असर, अगर ये एक तो ये आएंगे नहीं, क्योंकि अब देखिए देश में लिटरेसी लिटरेसी बढ़ गई है, लोग पढ़ लिख गए हैं और इनके चिकनी चुपड़ी बातों में अब लोग आएंगे नहीं।
जी।
तो एक तो ये आएंगे नहीं, लेकिन अगर ये गलती से आ गए तो मोदी जी ने कहा था ना कि इनकी नज़र आपकी मंगलसूत्र पे है, उसको आप दूसरे तरह से समझिए।
जी।
इनकी ये हर व्यक्ति अपने जीवन काल में बहुत परिश्रम करके, बहुत मेहनत करके दो पैसा अर्जित करता है, उस पैसे पे इनका नज़र है।
जी।
दूसरी बात, ये देश को छोटी छोटी जातियों में विभक्त करने जा रहे हैं।
जी।
तीसरी बात, इनका घोषणा पत्र इस तरह का है कि यदि उसको लागू कर दिया जाए तो देश की अर्थव्यवस्था पूर्ण रूप से चौपट हो जाएगा, हमारे पास कुछ बचेगा नहीं। जो इतना परिश्रम करके हम लोग देश को आगे ले जाने का प्रयास कर रहे हैं मोदी जी, वो सब समाप्त हो जाएगा। तो इस चीज़ को जनता भी समझ रही है और मोदी जी नहीं, जनता भी घबराई हुई कि किसी भी स्थिति में इनको आने नहीं देना है।
जी, मोदी जी कहते हैं 400 पार, लेकिन राहुल गांधी कहते हैं 150 पे अटक जाएगी मोदी सरकार। क्या लग रहा है आपको?
मेरी राहुल गांधी को शुभकामना है कि पिछली बार 40 पे अटके थे, इस बार वो कम से कम 20 तो पार कर लें।
हम्म, तो क्या लग रहा है यहाँ मोदी लहर है कि नहीं?
पूर्ण रूप से मोदी लहर है और पूरे देश में है। और मोदी लहर इसलिए है कि जनता जान गई है कि एक मोदी जी के रूप में एक संत देश को मिला है जो 24 घंटे और देश के बारे में सोच रहा है और देश के उत्थान के लिए कार्य कर रहा है। और सिर्फ यही नहीं, पूरे विश्व के नेता हैं वो।
जी।
मतलब आप ये समझिए कि हम कभी सोच सकते थे क्या कि जब कोविड आएगा तो हमारा देश जो है इतना जल्दी वैक्सीन बना लेगा।
जी।
ये मोदी जी के कारण संभव हुआ और उन्होंने ना सिर्फ देश के लोगों को बल्कि दूसरे देश में भी हम लोग कोविड का वैक्सीन भेजे और वहाँ की भी जनता बच सकी। दो देशों का युद्ध होता है, यूक्रेन और रूस का, और मोदी जी के कुशल नेतृत्व में ये दोनों देश अपने युद्ध को विराम दे करके और भारतीयों को निकलने के लिए रास्ता देते हैं। ये पहले संभव था क्या? किसी भी स्थिति में संभव नहीं था ये, क्योंकि पहले तो हम लोग देखे हैं कि हमारे प्रधानमंत्री को अमेरिका में किस तरह से बेइज्जत किया जाता था। तो मोदी जी एक सशक्त नेता हैं और मैं आपको पूरे विश्वास से कहता हूं कि इस बार हम लोग निश्चित तौर पे 400 पार करेंगे। और जिस तरह से मोदी जी के नेतृत्व में आप कश्मीर को ही देख लीजिए, लोग कहते थे कि धारा 370 हटेगा तो खून की नदियां बहेंगी, लेकिन ये मोदी जी का नेतृत्व था कि धारा 370 हटा।
जी।
आज हम गर्व से कह सकते हैं कि हम भी कश्मीर में जाके रह सकते हैं, बस सकते हैं, जमीन खरीद सकते हैं। पहले संभव था क्या कांग्रेस के काल में? तो ये मोदी जी का कुशल नेतृत्व है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जैसा मैं सोच रहा हूँ वैसे देश की जनता भी सोच रही है।
जी, लास्ट में एक गाना सुनाकर आप ख़त्म कर दीजिए।
जी जी।
जी।
ए दे कमल छापे के बटन लगा भैया दबाई देवो मोदी ला पीएम बनाई देवो ना। ए दे कमल छापे के बटन लगा भैया दबाई देवो मोदी ला पीएम बनाई देवो ना।
जी, धन्यवाद आपका बहुत बहुत।